हेलो ट्रेडर्स, सबसे पहले जो स्टॉक्स हमने कल ट्रेड करने के लिए दिए थे उन्होंने कैसा परफॉर्म किया। सबसे पहला स्टॉक अपने पास था एसबीआई, बोला था रेड कैंडल फॉर्म होगी, पूरे दिन ये स्टॉक ऊपर नहीं गया, हमने भी ट्रेड किया और पूरे दिन ये स्टॉक नीचे गिरता रहा अपने लेवल से। सेकंड स्टॉक अपने पास बैंक ऑफ बड़ौदा, इसके अंदर भी हमने बोला था कि डे टाइम फ्रेम पर इसके अंदर रेड कैंडल फॉर्म होगी, प्राइस पूरे दिन ऊपर नहीं गया है। हमारे लेवल से इसने शॉर्ट सेलिंग के कंफर्मेशन दी, जीरो पॉइंट फाइव जितना टारगेट हम बोलते हैं पूरा टारगेट यहाँ पर हम लोग को मिला। थर्ड एंड लास्ट स्टॉक अपने पास था एनटीपीसी का, इसके अंदर हमने बोला था ग्रीन कैंडल फॉर्म होगी डे टाइम फ्रेम पर, पूरे दिन ये स्टॉक फिर नीचे नहीं गया है, अप में ही रहा है। तो जो स्टॉक जो लेवल हम दे रहे हैं, हालांकि एनटीपीसी में देखिए बाई करने का जो लेवल अपने पास था वो काफ़ी नीचे था, प्राइस वहाँ तक आया ही नहीं। यहाँ पर कुछ इसके ऑर्डर्स पेंडिंग पड़े हुए थे, हमें लग रहा था कि प्राइस इस दिशा तक आने के बाद में फिर से अपसाइड में जाना चाहिए, बट नहीं गया, वो कोई बात नहीं। लेकिन ओवरऑल जो एनालिसिस थी, ये ग्रीन कैंडल फॉर्म होगी, पूरे दिन एनटीपीसी पॉजिटिव रहेगा तो ये पॉजिटिव। तो ये सोच करके काम कीजिए, जो लेवल हम दे रहे हैं, जो स्टॉक दे रहे हैं, कॉन्फिडेंस के साथ उसमें बैठो, मनी मैनेजमेंट करो, रिस्क मैनेजमेंट करो। इतने कॉन्फिडेंस के साथ आपको कोई स्टॉक नहीं देता होगा, कोई भी। जब हम बोल रहे हैं डे टाइम फ्रेम पर ग्रीन कैंडल बनेगी, hundred percent I am not sure कि उसमें ग्रीन कैंडल बनेगी, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है, जिस स्टॉक में हम बोल देंगे ग्रीन कैंडल फॉर्म होगी, फिर उसके अंदर आपको शॉर्ट सेलिंग नहीं करनी है, मतलब कि सेल में आपका स्टॉप लॉस नहीं जाएगा। ग्रीन को बोल रहे हैं ना, उसके अंदर बाइंग करके ही बैठो, स्टॉप लॉस लगा दो, बाई करो। प्रोबेबिलिटीज़ बहुत रहती है कि वो कैंडल लास्ट तक आपको ग्रीन में ही दिख जाएगी। क्योंकि कल मेरे पास एक मैसेज आया था Whatsapp के ऊपर कि सर जब ऐसा है कि इसके अंदर ग्रीन कैंडल ही फॉर्म होगी, इसका मतलब कि वो अपने ओपन प्राइस से ऊपर ही बंद होगा, तो क्यों ना पूरे दिन के लिए हम वेट कर लें उसके अंदर, ये रिस्की हो जाएगा बहुत। जब तक आपके पास एक प्रॉपर एक बेहतर एनालिसिस नहीं है तब तक आप इस तरह का रिस्क नहीं ले सकते। तो जब हम कह रहे हैं कि बाई होगा तो उसके अंदर बाइंग करो, जो टारगेट हम बता रहे हैं जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का लो, चुपचाप बाहर निकल जाओ। उसके बाद में वो स्टॉक ऊपर जाए नीचे गिर जाए, कोई मतलब नहीं हमको उससे। अब बात कर लेते हैं कल के स्टॉक्स के लिए। देखिए सबसे पहले स्टॉक अपने पास इन्फी, शॉर्ट मार देना। अगर प्राइस ने कल इस वाले लेवल के नीचे आपको एंट्री का कंफर्मेशन दिया, यहाँ पर देख लीजिएगा इन्फी के अंदर एक रेड कैंडल ही पूरे डे टाइम फ्रेम पर फॉर्म होगी। Second stock A B capital, A B capital के अंदर आप सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करोगे, लेवल कौन से रहेंगे, ये वाले या फिर ये वाले। रेड कैंडल ही ए बी कैपिटल के अंदर कल भी मे भी चांस है रेड कैंडल ही फॉर्म होगी। थर्ड स्टॉक हमारे पास है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक आज हमने दो स्टॉक दिए थे ना आप लोगों को, बैंक ऑफ बड़ौदा और बैंकिंग सेक्टर का जो दूसरा स्टॉक था अपना एस बी I N, दोनों में सेलिंग हुई है। अब हम क्या करेंगे, बैंकिंग सेक्टर के दो स्टॉक हैं, कल के दिन इसके अंदर हम लोग सिर्फ बाइंग करेंगे। सबसे पहले एक्सिस बैंक है, एक्सिस बैंक का जो लेवल है हमारा ये वाला, इस लेवल से ही आप बाई करोगे। डे टाइम फ्रेम पर हमें इसके अंदर कल एक ग्रीन कैंडल फॉर्म होती हुई नजर आ रही है। अगर स्टॉक नीचे गिरा तो गिर जाने दो, फिर तो अपने किसी काम का है नहीं, क्योंकि जो व्यू है हमारा वो बाई का है। बाई का मौका देगा, एंट्री ले लेना यहाँ पर। टारगेट हम जितना बोलते हैं आपसे, नॉर्मल जो मिनिमम टारगेट है जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का टारगेट लो, चुपचाप बाहर निकल जाओ। स्टॉक है H D F C bank, buy ही किया जाएगा, ये इसका बहुत अच्छा एक सपोर्ट एरिया है, प्राइस बिल्कुल अपने सपोर्ट पर है। इसके अंदर सेम लेवल से आप बाई करोगे, शॉर्ट सेलिंग नहीं करनी है, और जितना टारगेट हम बोले उतना टारगेट लगाओ, चुपचाप बाहर निकल जाओ। ये जितने भी स्क्रीनशॉट्स हैं, कल हमने बोला था कि स्क्रीनशॉट हम अपने पब्लिक जो TELEGRAM CHANNEL है वहाँ पर शेयर कर देंगे, वो ध्यान से उतर गई वो बात।
तो अभी हम इसको TELEGRAM CHANNEL पर शेयर कर देंगे और जितने भी चार स्टॉक हैं ना आपको ये TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएंगे। तो TELEGRAM CHANNEL आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ से चारों स्टॉक आपको मिलेंगे। ओके, सो देखते हैं कल का दिन अगर अच्छा रहा और इन स्टॉक्स ने अच्छा परफॉर्म किया तो हमारे लिए एक बेहतर, एक काफ़ी अच्छा दिन होगा, बिकॉज कल मार्केट, कल फ्राइडे है, वीक का सबसे लास्ट सेशन है। So thanks, good bye and कल के लिए all the best. I hope कि जिस तरह से हमारी एनालिसिस है कल मार्केट कुछ कुछ वैसा ही परफॉर्म करेगी। सो थैंक्स एंड कल मिलते हैं हम लोग वापस से।